नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे कैलाशनाथ तांत्रिक जी के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम आपके लिए टॉपिक लेकर आए हैं पड़ोसन को वश में करने का अचूक टोटका। जी हाँ दोस्तों। दोस्तों, विधि बताने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी आने वाली और भी ऐसी वीडियोस की जानकारी आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों, यदि आप किसी लड़की को पसंद करते हैं, वह आपके पड़ोस में रहती है, तो आप अगर उसका प्यार पाना चाहते हैं, उसे वश में करना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो में हम आपको पूरी विधि बताएंगे। आपको बिल्कुल उस विधि के अनुसार ही चलना है, आपका काम हो जाएगा। दोस्तों, यह टोटका सरल होने के साथ साथ बहुत ही शक्तिशाली भी है। 100% आपका काम हो जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको एक कांच के गिलास में आधा पानी लेना है और एक रक्षा सूत्र का थोड़ा सा धागा ले लें। उसके बाद आपको सबसे पहले दोस्तों अपने गिलास को सामने रखना है और इस रक्षा सूत्र के धागे को अपनी मुट्ठी में बंद करके 3 बार इस गिलास के ऊपर से घुमाना है और फिर इसकी मुट्ठी खोलने के बाद आपको अपनी पड़ोसन का नाम लेना है और फिर इस पे 3 बार फूंक मारनी है। यानी उदाहरण के तौर पे आपकी पड़ोसन का नाम है रूपम, तो आपको एक बार रूपम बोलना है और फिर फूंक मारनी है, फिर दूसरी बार बोलना है, फिर फूंक मारनी है, फिर तीसरी बार बोलना है, फिर फूंक मारनी है। ऐसा आपको 3 बार करने के बाद यह रक्षा सूत्र का धागा आपको इसके अंदर डिप कर देना है, यानी इसके अंदर डुबा देना है। और फिर आपको अपने पड़ोसन का चेहरा याद करते हुए, यानी रूपम का चेहरा याद करते हुए इस मंत्र का जाप करना है। दोस्तों, आपको बोलना है ओम नमो फट क्रीं क्रीं अमुक वशे क्लै क्रीं स्वाहा। अमुक के स्थान पे आपको रूपम का नाम लेना है जिसके ऊपर आप ये टोटका करना चाहते हैं, जिसके बारे में सोचते हुए आप ये मंत्र जाप कर रहे हैं। उसके बाद मंत्र जाप जैसे ही आपका पूरा हो जाएगा, आपको अपने स्थान से उठना है और यह पानी का गिलास अपने पड़ोसन के घर के बाहर या फिर उसके घर के चारों तरफ छिड़क देना है। ऐसा करने के सिर्फ 2 से 3 घंटे के अंदर अंदर आपकी पड़ोसन आपके वश में हो जाएगी। आप जैसा कहेंगे वे वैसा करने को तैयार रहेंगी, आपकी गुलाम की तरह आपके आगे पीछे घूमेंगी। यदि इस उपाय को करने के बावजूद आपके मंशानुसार काम नहीं होता या फिर कोई भी दिक्कत या परेशानी आपको लगती है, कोई आसान उपाय जानना चाहते हैं, तो बिना देर किए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके हमारे कैलाशनाथ तांत्रिक जी से अपनी सभी तरह की शंका का समाधान करवा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय माता दी।